प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट प्रिहस्पति देव के मंत्र का जब करेंगे इस मंत्र का अगर पूरे वर्ष भर आप जब करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा वैसे तो लोग ये मानते हैं, लोग ये समझते हैं कि सुर्योदय का समय और सुरियास्त का समय पूजा के लिए सबसे उत्तम है, बात बिलकुल ठीक है लेकिन मध्यरात्री में कम से कम 11 बजे से 1 बजे के बीच में आपके पीनियल ग्लैंड से अमरित जड़ता है, अमरित तत्व आता है इस समय में मन को एकाग्र करना ज़्यादा सरल होता है और अगर आप मध्यरात्री में जग करके, मध्यरात्री में बैच करके साधना करें या ध्यान करें, तो इसके अधिक्तम फाइदे आपको जीवन में प्राप्त होंगे अब जानते हैं आज के विशे से जुड़ा हुआ एक महा उपाए अगर शुक्र से आपको लाब नहीं मिल पा रहा है, शुक्र अच्छा है, फिर भी फाइदा नहीं दे रहा है, तो क्या करेंगे सनान करने के बाद हलकी सी खुश्बू लगाईए, हलकी सी सुगन लगाईए, कोई भी लगाईए और एक काम ये भी करिए कि ब्राइट कलर्स के कपड़े पहनिए, खास तोर से गुलाबी रंग और हलका हरा रंग बड़ा सूटेबल होता है एक इस फटिक की माला, सफेद इस फटिक की या सफेद क्रिश्टल की माला ले आईए और इसको आप धारण कर लीजेगा किसी भी शुक्रवार को अगर आप ऐसा कर लेते हैं, तो पक्की तोर पर आप जानिए कि आपका शुक्र सबल होगा और आपको जीवन में सफलता जरूर देगा देखिए, बैगनी रंग के जो वस्त्र होते हैं परपल कलर के जो कपड़े होते हैं ये प्रेम के मामलों में बड़े कारगर, बड़े इफेक्टिव होते हैं परपल कलर के वस्त्र या बैगनी रंग के वस्त्र या इस तरह का रुमाल अगर आप नियमित रूप से प्रियोग करें तो इससे आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे अगर आपको प्रेम संबंधी कोई बात करना है तो बैगनी रंग का रुमाल अपने साथ में रख करके ले जाईएगा आपको सफलता जरूर मिलेगी एस्टो तक आप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक आप और चिटकी में जुड़िये इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलिजर से